हेलो फ्रेंड्स मैं डोक्टर ग्यांगो स्वामी कंसर्टेंट पर्मोनोलोजिस्ट एड गाजियवाद दोस्तों ठंड शुरू हो गई है ठंड के साथ ही पॉलूशन का लेवर भी काफी बढ़ गया है आप लोगों भी देखा होगा पीम 2.5 एर क्वालिटी इंडेक्स यह इसे शे मेने से करोना सेंटर का इंचार्ज हूं हमें देखा बीच में यह कम हुई थी लेकिन सडेनली जैसे थंड स्टार्ट होई है यह थो बढ़ गई है तो इस मौसम में जो कोरोना पेशंट जो ठीक हो चुके हैं रिकवर हो चुके हैं करेंट्ली जो इस चीज जूज हैं और इसके साथ ही साथ other respiratory symptoms से जो प्रभावित लोग हैं जैसे COPD, asthma, allergy bronchitis के लोग हैं उन लोग के लिए छोटे-छोटे कुछ tips हैं पहली चीजें मास्क तो लगा कर रखना है अब आप पूछेंगे कि मास्क कौन सा तो मैं आपको कि N95 मास्क ही लगा करके बाहर जाएं आजकल आप भी जानते हैं कि respiratory exercises योगा अनुलोम विलोम इन सब के ऊपर काफी जोड दिया जा रहा है मैं भी एडवाइस करता हूं यह सब exercises करें लेकिन इस टाइम पर घर के बाहर जा करके exercises ना करें क्योंकि अनुलोम विलोम प्र करें सो दूसरी चीज के लावा एक एर वरिफायर आप लगवा सकते हैं बहुत से चीज़े नहीं करता है इसके साथ elderly लोगों के लिए मेरी एक सला है कि pneumococcal vaccination और flu vaccination flu vaccination सलाना होता है pneumococcal vaccination पांस साल में एक बार होता है यह जरूर जरूर करवाएं जिससे कि उनके symptoms में अचानक कोई बढ़ोतरी नहों इसके साथ ही other respiratory system से प्रभावित लोगों हैं जो allergic bronchitis, asthma से उनके लिए vitamin D3 का supplement लेना बहुत जरूर है vitamin D3 आप जानते है sun is the only source सूरज की रोशी से मिलता है तो आप यह supplement जरूर लें तो दोस्तों यह चोटी-चोटी सलाय थी मेरी इस टेम पर pollution काफी बढ़ रहा है उसके लिए अब मैं आप लोग को पताना चाहूँगा मैं को इस लोग 95 मास्क लगाते हैं क्या इंग में difference है एक छोटे से test के माध्यम से मैं दिखाना चाहता हूँ जिसको हम flame test भी बोलते हैं तो दोस्तों यह flame test है आप देख सकते हैं एक बगार मास्क के अगर कोई व्यक्ति है और एक सामने एक मंबत्ती की light है अगर हम इसको फूंके हैं तो यह बिल्कुल बुझ जाएगा और मैं थोड़ा सा भी जोड़ से फूंक दूँगा तो यह बुझ जाएगी अब मैं दिखाता हूँ आपको कि यह जो हम नॉर्बल एक मास्क थ्री प्लाई मास्क जो है इसको यूज करते हैं अब आप देखिए यह मैंने लगाया यह मास्क लगाना का पूरा सही तरीका है चीन से लेकर के और नाक के जो बिरिश तक का पूरा एरिया यह धका होना चा हूँगा कि N95 मास्क लगाने के बाद इसका क्या होता है इस फ्लेम टेस्ट में अब आप देखेंगे दोस्तों कि मैंने यह N95 मास्क यूज किया है पूरी तरह सही तरीका से यूज किया है ब्रिज आफ नोस से लेकर के पूरा चीन तक कवर्ड है अब मैं इसमें केंडल को कर रहा हूं पूरी ताकत के साथ तो आप देख सकते हैं कि फ्लेम हिल भी ने रही है इससे आपको पता चल सकता है कि इसके लेयर कितने ज्यादा जो है कर रहें हस्पिटल में काम कर रहें बहुत सारे लोगों के साथ रहते हैं तो ये एक अंनु मास्क करें कि तो आप देख सकते हैं पूरी की पुरी फ्लेम इस से बुच जा रही है पूरे तरीके से नीचे चली जा रहे हैं इस चीज का हमेशा ध्यान रखें कभी यह बहस्त न करें कि यह मास्क जो है एक पर्त वाला रुमाल बाज लेने से यह दूपटे की एक पर्त Thank you so much.